हालो फ्रेंड्स वल्कॉम् टू मैं चैनल टेक्निकलोशिन आज प्रेंड हम हिटाची का नेया फाइफ स्टार इंवर्टर से अन्बैक्सिंग करेंगे जो आपका एस्पेंडेवल इंवर्टर टेक्नलोजी साथ आ जाता है तो फ्रेंड आप आम चैनल पे नहीं आए तो सस्क तो फ्रेंड फानेल हमरा ऐसी अन्बैक्सिंग हो चुका है इसी के अंदर क्या क्या आस्ट सरज मिल जाता है उसी को प्रेपेलर देख लेते हैं सबसे पहले इसी माँ का रीमोट मिल जाता है जो आपका डिस्प्लेवाला रीमोट है आगे चलके इसी के बारे में फूल इसी के अंदर मेंशन किया हुआ है उसी के साथ आपका स्क्रू और आपका वाल मांटिंग स्ट्रीप भी इसी के अंदर मिल जाता है जो आपका बाहर से पत्सकाना नहीं पड़ेगा और फेंड ही आपका हीटेची का फाइफ स्टार का इन्वेटर अशी है जिसी का मोडल न 25,245 जो आपका बहुत यच्छा कुलिंग कापसिटी इसी के अंदर मिल जाता है और इसी के अंदर आपका 882 का ग्यास मिल जाता है तो आपका पहले 410 गयास मिल जाता था अभी आपका 882 का ग्यास इसी के अंदर आपका दो टो फिल्टर लगा हुआ है जो आपका बीच बी के साथ अच्छाac पच्चर बहुत ही अच्छा एशी है और इस़िक में कटेश्चय करैं करेंगा Hoag आपका power on up का indicator मिल जाता है और इसी के नीचे आपका ambient line का option मिल जाता है जो आपका room के temperature के हिसाब से cooling provide करेगा है जब यह आपका auto mode use करेंगे और फिर यह आपका expandable inverter technology है जो आपका tropical climate में भी आपका काम करेगा जो आपका ज्यादा temperature हो गया तब भी आपका running करेगा जो आपका maximum स maximum 52 degree temperature तक आपका AC running कर सकते है और इसी के अंदर जो आपका swim का option मिल जाता है आपका 90 degree तक आपका swim करेगा जो आपका long area room है तो आपका cover जल्दी कर देगा उसी के बाद इसी के अंदर आपका filter कैसे खोलेंगे क्योंकि यह आपका auto clean का option नहीं मिलता इसलिए आपका filter clean करने के ज सकते हैं आपका temperature का display और आपका प्यान का display कुछ इसी के अंदर नहीं मिलता और इसी के उपर के side में आपका filter खोलने के लिए option मिल जाता है जो आपका filter निकाल कर बाहर ले जाकर साप कर सकते हैं जो आपका कपड़े बाला दोटो filter इसी के अंदर आपको मिल जाता है और यह दो filter इसी के अंदर मिल जाता है जो आपका easily wash कर सकते हैं उसी के बाद इसी के अंदर जो आपका पहले control box मिल जाता था हो आपका fiber का मिल जाता है जो आपका spark होने के time आग लगने का chances मिल जाता था अभी आपका control box जो आपका metal का मिल जाता है जो आपका आग लगने के time भी लेटी रेटी निल जाता है, तो टाल आपको एक साल में 780 रेटी रेटी के न संकरता है जो आपको बहुत कम लेटी रेटी करेंगे, जो आपको energy saving करना चाहते हैं, तो EAC पर्सकेश कर सकते हैं, जो आपको 5 स्टार में सबसे कम इलिटिक अंजसन करता है तो फेंड यह इसी आप 15 करना चाहते हैं तो इसी के MRPS 71990 तो आप बाहर से 15 करेंगे जो आपका 44 से 45 के अंदर आपको मिल जाएगा जो आपका हीट अची का 5 स्टार का इनवर्टर टेक्मिलोजी वाला स्प्लीट अची है तो फेंड चलिए इसी एसी का रिमोट का उपरेटिंग सिस्टम देख लेते हैं क्या क्या option इसी का अंदर मिल जाता है उसी के उपर भी देख लेते हैं तो फेंड यह उसी का रिमोट है जो आपका डिस्प्लीए वाला रिमोट है जो आपका अपने ही साफसे टेंपरिशर राउड़न कर सकते हैं और इसी का अंदर आपका 0.5 भी आपका अर्जस्ट कर सकते हैं जो आपका 0.5 का option भी इसी का अंदर मिल जाता है उसी के बाद आपका sleep mode मिल जाता है जो आपका slip mode भी इसी गंदर यूज कर सकते हैं उसी गवाद इसी गंदर आपका fan speed up-down करने के लिए भी मिल जाता है जो आपका fan speed आपका air throw जादा करेगा उसी गवाद इसी गंदर आपका time और open करने के लिए भी bottom मिल जाता है आपका time दिये है YSY में, तो आपका time भी open कर सकते हैं, उसी बाद आपका silent option मिल जाता है, जो आपका silent air चाहते हैं, तो आपका silent option भी कर सकते हैं उसी के बाद इसी गंदर आपका i-fresh का वाटम मिल जाता है यह आपका i-fresh का टेक्नोजी इसी इसी गंदर नहीं मिलता तो यह वाटम आपका कुछ काम करने का जुरुत नहीं है उसी गंदर अपका LED फिल्टर का option नहीं मिलता है इसलिए शर्व आपका off-down का bottom इसके अंदर मिल जाता है उसी के बाद आपका lock का bottom मिल जाता है और उसी के side में आपका inverter और साइलन का वॉटम मिल जाता है ये आपका तीनो वॉटम कुछ काम करने के जोरत नहीं है ये आपका AC में है तभी आपका काम करेगा तो फेंड इतना ही फैसलिटी येसी रीमोट के अंदर मिल जाता है और फेंड येसी आप पट्चस कहा चाहते हैं तो मैं आपको लिंग ड झाल झाल झाल